नमस्कार बहुत स्वागत है देख रहे हैं आज का खास जोदिश जराठ की आपके साथ मैं हूँ आपका इश्टो फ्रेंड संतोज संतोशी बुध का राशी परिवर्तन बुध सिंग राशी में प्रवेश कर रहे हैं आगामी नौव अगस्त से ले करके रहेंगे 26 अगस्त तक स्त्रह दिन का बुध का एक खास परिवर्तन होगा जिसमें लगभक 11-12 दिन सूरे के साथ बुधा देत्य योग का भी ये निरमार करेंगे बुध सिंह राशी में मिथून से तीस्रे और कन्या से बारहहमे ह incense होते हैं तीसरा भाव और बारहहमा भाव अपनी राशी से तीसरा और बारहवा कहीं से भी सकरात्मक नहीं होता लेकिन चुकि सुरे के साथ रहेंगे ग्यारह दिन तो वहाँ पर इस्थिती दूसरी बन जाएगी क्योंकि योग होता है यूती हो जाती है सुरे और बुद्ध की तो सुरवात में नौ से लेकर के सोलह तक लगभग नौ स क्या मिलेगा फल मेश से लेकर मीन तक आये जानते हैं एक सांस में धारा प्रवा सबसे पहले मेश राशी आपके लिए बुद्ध का एक खास परिवर्तन पंचमभाव में रहेगा तीसरे और छठे के स्वामी होकर के लिहाजा आपके लिए इस्थिती कहीं से भी ठीक नहीं हैं बच्चों को लेकर चिंता प्रेम में निराशा प्रेम संबंधों में दिक्कत महिलाओं के लिए मिस्कैरेज की संभावना चोंकि खश्ठे शोकर के पंचम में आ गए बच्चों को लेकर के कुछ अप्रिय समाचार मांसिक तनाव ये सारी चीजे बुद्ध की वज़े स बढ़ती जाएंगी बच्चे अपने कंट्रोल में नहीं होंगे और आप परिशान होते जाएंगे विद्यार्थियों को स्रिक्षा में मन नहीं लगेगा तनाव बढ़ेगा लेकिन जैसे ही सत्रह को सूर्य आएंगे इन दोशों में कमी आएगी दोश कम हो जाएंगे स्रिकोर केंडर का संबन तो अच्छा है बट बुध का अपने से 12 अच्छी इस्थती नहीं है मा को लेकर के चिंता वहां से चूट चपेट की संभावना थोड़ी बहुत अप्री समाचार कुछ इस्थती अप्यश का भी बन रहा है यात्राओं में नुकसान चोरी आदी की संभावना बट सत्रह के बाद जैसे सूर्य का प्रवेश हुआ इन सारे दोशों में कमी आएगी और एक बार को लेकर के आप अपने पुरानी स्थती में आएंगे और फिर अवाडर हो सकते हैं धन की स्थती अच्छी रहेगी मिथुन राशी थर्ड हाउस की स्थती है बुद्ध की चतुर्थे शोकर के तृतिय भाव में आ रहे हैं मिथुन वालों के लिए यहां पर अपनी रासी के स्वामी होकर क्या रहे बड़ी मेहनत करवाएंगे बहुत मेहनत करवाएंगे मेहनत का परिड़ाम बहुत अच्छा नहीं मिलेगा और यह मेहनत सत्रह के बाद बढ़ जाएगी मिथुन और कन्यावालों के लिए बहुत अच्छी स्थिति नहीं है बहुत दुखदाई स्थिति हो सकती है मिथुन वालों को सावधान रहना है उपाहम बताएंगे करक राशी आपके लिए समय अनकूल हो सकता है क्योंकि यहां 12 के स्वामी होकर के करक वालों के लिए 12 के स्वामी होकर के दूसरे भाव में आ रहे है और तीसरे के स्वामी होकर दूसरे में आ रहे है अच्छी स्थिति क्या रहेगी जो पैसे आपके फंसे थे कही औरों के पास वो वापस आ जाएंगे बैंक बैलन्स को बढ़ा सकते हैं बच्चों को ले करके कुछ अच्छे निरड़े होंगे कुछ रुके काम आपके अपने आप स्वतह बंदने लग जाएंगे सत्रह के बाद की स्थिति और भी अच्छी होगी बैंक बैलन्स इंक्रीज करेगा बिजनस डील्स फाइनल हो जाएंगे सिंग राशी आपकी हिराशी में आएंगे बेश्ट सिंग राशी वालों के लिए है लाभेश धनेश शोकर के लगन भाव में आ गए धन की बेताशा विर्द्धी घर में किलकारी कुझेगी बच्चे कंसीब हो सकते हैं बच्चों की डिलिवरी हो सकती है बच्चों को ले करके कुछ बड़े फैसले हो सकते हैं बच्चों को ले करके गर्व महसूस होगा पैसा आएगा सिंग वालों के लिए एवर बेस्ट टाइम है क्योंकि सूर्भी आ जाएंगे अपने लगन में तो नथिंग बेटर देन देस जितने पेंडिंग काम थे लिलेटेट टू मनी गजब बढ़ जाएंगे मकान बनते बनते रुग गया था पैसे की कमी से वो भी बनने लग जाएगा कन्याराशी आपके लिए अपने से बारह में आकर के बेताहाशा खर्च बढ़ाएंगे कुछ काम आपके जो पेंडिंग थे वो बनेंगे लेकिन बाहरी लोगों से मदद लेने में आप कामियाब हो जाएंगे बिदेश सुप संदेश के प्राप्ति होगी वीजा नहीं लग रहा था तो वो लग सकता है तुलाराशी आपके लिए यह एक आदस भाव में बुद्ध का परिवर्तन शुब है देखा जाए तो लाब बढ़ेगा धन बढ़ेगा नौकरी में प्रमोशन होगा लेकिन बच्चों को ले करके अप्रिये समाचार मिल सकता है क्योंकि यहां से जो दिश्टीन की है वो बहुत अच्छी नहीं है और सूर्वी आजाएंगे तो कुम्भ राशी को देख करके पंचम भाव को देख करके परिशान कर सकते हैं विश्चिक राशी आपके लिए लाभस्थान पर बुद्ध का परिवर्तन यह जो है विद्यार्थियों के लिए चिंता का विश्य रहेगा मा के स्वास्त को ले करके कुछ परिशान हो सकते हैं लेकिन वाहन का सुख अच्छा मिल रहा है धनुराशी यह भाग्यस्थान का परिवर्तन है भाग्यस्थान को बुद्ध मजबूती देने जा रहे हैं क्योंकि सूर्य यहां पर अपने घर के होंगे यात्रा में लाभ मिलेगा यात्रा के दौरा विशेश फाइदा होगा ट्रांसफर हो सकता है प्रमोशन हो सकता है और बड़ों का अशिरवाद तो मिलता ही रहेगा मकर राशी अश्टमभाव में बुद्ध की स्थती आपको थोड़ा सा चंचल बनाएगी मन पर काबू नहीं रहेगा गरत निर्ड़े लिए जा सकते हैं कुछ पैसा रोगों में खर्च होगा पिता के स्वास्त्र की चिंता सताएगी बैंक बैलन्स कम होगा मकर राशी आपके लिए सुग्रही होंगे तो थोड़ी बहुत इस्तिती अच्छी होगी कुम्भराशी आज आएंगे सप्तम में आएंगे सेवन्थ हाउस में आएंगे सिंग राशी में आएंगे बुद्र कुम्भराशी वालों के लिए अब यहाँ पर एक तो खश्ठेश जो है अज दिमाग कहां जा रहा है अश्टम भाव के स्वामी होकर के आएंगे और पंचम भाव के स्वामी होकर आएंगे पंचम अश्टम ध्यान देजेगा ये दोनों इस्थदियां बहुत विरोधा भाशी है पंचम जहां सकरात्मग है अश्टम नकरात्मग है कुम्भवालों के लिए यह इस्थदि मिक्स फल देने वाली है थोड़ा बहुत प्लस माइनस सत्रह तक चलता रहेगा बच्चों को लेकर खास दोर पर आप परिशान होंगे नौकरी में दिक्कत आएगी वहां से चोट चपेट की संभावना है लेकिन सत्रह के बाद सब कुछ अच्छा होने लग जाएगा चपिश तक ठीक रहेगा मेन राशी आपके लिए तो अधभुत हैं ये दोनों के इंद्रों के स्वामी है चतुर्थ सब्तम और बैठे कहां है कहां आगए छटे में आगए गुप्त शत्रु एक दम से हावी होंगे आप पर बस यही एक नेगेटिव है पैसा ब्लाक होगा 26 अगस्त किसी को चवनी मत दीजिएगा और दे देंगे तो वापस आने की उम्मीद नहीं तकलीफ बढ़ेगी सोच समझकर फैसला लीजेगा कश्ट बढ़ सकता है गुप्त दुश्मनों पर ध्यान दीजेगा किसी पर भी भरोसा ना करे 26 तक तो बहतर है मीन वालों के लिए बहुत द्यान देने क्या वशकता है प्रियोग क्या करना है गणपत द्वादश नाम का जाप या ओम गंगणपते नमह का जाप गणपत द्वादश नाम बहुत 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 नहीं करते तो आप इसे बढ़ा दीजे करने लग जाईएगा शुब कामनाई देते हैं बुद्ध आप सब के जीवर में बुद्ध को सनमार्ग पर लेकर जाए ऐसी हम प्रात्रा करते है बहुत बहुत शुक्रिया आप अपना बहुत ख्याल रखें हमें अनुमर्द दीजेगा लेकिन याद रखेगा पंद्रह तक लगभग अभी हम यहीं हैं मुंबई में मुलाकात करने के लिए 9560447000 पर वाट्सअप कर सकते हैं नमस्कार शेदादे